तो हेई गाईज, वेलकम टो नियो वीडियो, तो गाईज इस वीडियो में आज हम बात करेंगे शोमी के मी 10i के बारे में तो गाईज ये जो स्मार्टफोन है वो 5th of January को इंडिया में लौच के जाएगा और एमाज़ून पर इस स्मार्टफोन का जो लेंडिंग पेज है वो भी शो हो चुका है जैसा कि आप इस पोस्टर में दे सकते हैं यहां पर पूरी तरह शोमी ने हाईलाइट किया है कि इसमें आपको 108 मेंगा विक सगर रियर कैमरा मिलेगा तो इस से गन्फरम होता है कि शोमी अपना मीट आई जल्दी इंडिया में लौच करने वाले है और यह जो स्मार्टफोन अब फिप्ट ऑफ जनवरी को इंडिया में लौच के जाएगा तो गैस लौच से पहले इस स्मार्टफोन के जो कलर्ज और मेंबरी उप्शन है वो लिक होकर आ गए है जैसा कि आप इस में जिसमें देख सकते हैं आपको तीन कलर्ज के साथ ये स्मार्टफोन देखने के लिए मिलेगा और इसमें आपको जो स्टोरेज ओप्शन होगे वो आपको दो देखने के लिए मिल जाएंगे तो गैस जो शोमी का मीट अन आई होगा ये तीन कलर्ज के साथ इंडिया में लौच के जाएगा एक Midnight Black, Pacific Sunrise, Atlantic Blue तो आपको तीन कलर्ज देखने के लिए मिलेंगे और इसमें आपको 60V RAM 128GB का Base Variant मिलेगा और जो Higher Variant होगा वो 8GB RAM 128GB का होगा इसकी जो स्टार्टिम प्राइज होगी वो आपको 21,000 पर देखने के लिए मिल सकती है तो आप लेकर चलो कि जो Motorola का Moto G 5G है उसके आसपस आपको इसकी प्राइज देखने के लिए मिलेगी और जो Higher Variant की प्राइज होगी वो आपको 25,000 के करीब देखने के लिए मिलेगी तो इस स्मार्टफोन में आपको Snapdragon 750G वाला परसेसर मिलता है यहाँ पर आपको IPS LCD पैनल देखने के लिए मिलता है AMOLED पैनल देखने के लिए नहीं मिलता और इसमें आपको 16 Megapixel का Selfie Camera मिल जाएगा 108 Megapixel का Rear Camera होगा 8 Megapixel का Ultra Wide Angle Camera होगा 2 Megapixel का Depth and 2 Megapixel का Macro Sensor होगा और यह जो स्मार्टफोन अब 4,820 mAh बैटरी के साथ आएगा जिसमें आपको 33 VOT की Fast Charging का Sport मिल जाएगा और इसमें आपका Android 10 का Sport मिलेगा जो Based होगा MIUI 12 पर और इंडिया में यह जो स्मार्टफोन अब 5th of January को लौच के जाएगा तो देखते हैं कि कितनी प्राइस के साथ यह जो स्मार्टफोन है वो इंडिया में लौच होता है तो आई होग कि आपको वीडियो को लाइक कर दीजे शेर कर दीजे और चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजे और साथ एक बेल को दुबा दीजे तक कि आपने वले अपडेट को मिसना के लिए ठेंकिए